आज मैं आपके साथ बूंदी के लड्डू की रेसिपी शेर करना जा रहा हूँ और जब बूंदी के लड्डू की बात आती है तो थोड़े बच्पन की तरफ वापिस चलते हैं जब हम इसकूल के अंदर 15 अगस्त हो या 26 जनवरी हो तो उसके बाद दो लड्डू दिया करते थे तो उस लड्डू की रेसिपी में आपके साथ शेर कर रहा हूँ तो आप बना कर जरूर इंजोई कीजिए यदि आपको मेरे रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को अपने फ्रेंड के साथ शेर कीजिए यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो स अब बौल में वरन हाप कप चान कर लिया हुआ बेसन को एड़ कर देंगे तो जिस मेजरमेंट कप से बेसन एड़ किया था उसी कप के अंदर पानी लिया है और अब पानी को दीरी-दीरी करके मिलाते जाएंगे और विक्स से अच्छी तरह से बेटर को मिक्स करते जाएंगे पानी एक साथ नहीं डालना है पानी थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है तो बेटर अभी भी थिक है तो इसमें और पानी एड़ करेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे तो बैटर अभी भी थोड़ा सथिक है इसमें और पानी आड़ करेंगे और विस्क से अच्छी तरह से mix कर लेंगे बूंदी के लड़ू बनाने के लिए बैटर की consistency ही सबसे important है अगर आपकी बैटर की consistency बिल्कुल perfect है तो बूंदी के लड़ू बिल्कुल perfect बनेंगे अब बैटर में pinch of baking soda add करेंगे और pinch of orange red food color add करेंगे अगर आप baking soda add नहीं करते हैं तो बैटर को एक ही direction में 5-6 मिंट के लिए विस्क से विस्क करना है ताकि बैटर के अंदर air बनें तो बूंदी लड़ू का बैटर बनाने के वरन हाप कप पाने लिया था उसमें इतना पानी बज गया है तो आदा कप खरबूजे के बीज लिये है और इनको धीमी आज़ पे roast कर लेंगे और continue mix करते रहेंगे ताकि नीचे से जलेनी और एक साग कलर आए तो अब खरबूजे के बीज में चटकने की आवाज आनी शुरू हो गई है और अच्छी तरे से roast हो गए है और अब गैस को सीचॉप कर देंगे और एक बहुल के अंदर निकाल कर ठंड़े होने के लिए रख देंगे तो आप बूंदी को फ्राइ करने के लिए कड़ई में मुंख फली का ओईल या है और ओईल को गरम होने देंगे आप ओईल की जगे गी का भी यूज कर सकते हैं तो ओईल अब अच्छी तरे से गरम हुआ या नहीं हुआ उसको चेक करने के लिए थोड़ा सा बैटर डालेंगे और चेक करेंगे आप देखते हो बैटर बहुत ही क्विकली उपर आ रहा है तो ओईल अच्छी तरे से गरम हो गया है और आप जब भी बूंदी फ्राइ करने के लिए कड़ई लें कड़ई हमेसा मोटी ही ले यारी पैंदा उसका थिक हो पतली नहीं ले क्योंकि बूंदी फ्राइ करने के ल आप शेयर कीजिए तो ओईल अब गरम हो गया है और आप ज़ारे पे बैटर डालेंगे और बूंदी निकालेंगे बूंदी आप नॉर्मली घर में जो ग्रेटर होता है उससे भी आप निकाल सकते हैं और घर में जो छोटे ज़ारे होते हैं उससे भी आप बूंदी निकाल तब तक पहले वाली बूंदी पक जाती है तो यह आपस में चिपकती नहीं है इसलिए जारे को थोड़ा सा उपर रखते हैं कि जैसी सारा बैटर्ड ओइल के अंदर डाल दें उसके बाद क्यास फ्लिम को थोड़ा सा लो कर देंगे और बूंदी को पकने देंगे जैसी डालते हैं उसी वक्त नहीं निकालना है तो अब बूंदी हलकी सी पक गई है और अच्छी तरह इस पे गोल्डन कलर आ गया है और अब सारी बूंदी को बाहर निकाल देंगे यदि आपको मेरे रेसेपी अच्छी लगी हो तो लाइक बटन प्रेस जरूर करें तो आप बूंदी का सेकेड डाउन फ्राइ करेंगे जब भी आप बूंदी के लिए जारे का यूज करते हैं उसको बार-बार दोना है और उसके बाद यूज करना है नहीं तो बूंदी गोल-गोल निकलेगी चप्टी निकलेगी तो इस बात का ध्यान रखे तो अब बूंदी अच्छी तरह से फ्राइ हो गई है और अब बाहर निकाल देंगे तो इस तरह से सारी बूंदी को फ्राइ करना है तो आपको मेर रेसेपी कैसी लगी मुझे कॉमेंट लिक कर जरुरू बताये तो बूंदी लड़ू के लिए सारे बूंदी को फ्राई कर दिया है और अब लड़ू के लिए चासनि बनाएंगे चासनि हमेसा लास्ट में ही बनानी है पहले नहीं बनानी है तो अब चासनी के लिए measurement cup से वरन हाप cup चीनी आड़ करेंगे और जितनी चीनी ली उसकी सेम quantity में पानी आड़ करेंगे यानि वरन हाप cup पानी आड़ करेंगे और उसके बाद continue mix करते रेंगे और तब तक mix करेंगे जब तक चीनी अच्छी तरह से घुल नहीं जाती तो चीनी अच्छी तरह से dissolve हो गई है यानि घुल गई है और अब इसमें 140 टी स्पून एलाची पाउड आड़ करेंगे और थोड़े केसर के धागे आड़ करेंगे और उसके बाद mix कर देंगे और चास्नी को थोड़ा और पकने देंगे शुगर सिर्प को हमको एक तार की नहीं बनानी है इतनी ही पकानी है कि इसके अंदर चिपचपा बना जाए यानि जैसे सहत की तरह चिपचपा बना जाए तो अब चास्नी में हनी की तरह चिपचपा पन आना शुरू हो गया है और अब गैस को स्वीच ओप कर देंगे और चास्नी को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे तो ये बिलकुल परफेक्ट है तो चास्नी अभी थोड़ी सी वाम है और अब इसमें सारी बुंदी को एड़ कर देंगे और उसके बाद अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे यदि आपको में रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक बटन जरूर प्रेस कीजिए तो अब बुंदी को चास्नी के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे जैसे हम बूंदी चासनी में डालते हैं तो चासनी की quantity ज़्यादा दिखती है तो इसमें बिल्कुल भी गबराने की बात नहीं है जैसी बूंदी के साथ चासनी को mix करेंगे थोड़े टाइम के बाद बूंदी पूरी चासनी को observe कर लेगी तो अब ढ़कन लगाकर धीमी आज पे 1-2 मिंट की लिए पकने देंगे तो बूंदी को चासनी के साथ धीमी आज पे 2 मिंट की लिए पका लिया है और अब गैस को सी चौप कर देंगे और चम्मत से बूंदी को अच्छी तरह से mix कर लेंगे और उसके बार ढखकन लगाकर चार से पांच मिन्ट के लिए रहने देंगे ताकि बूंदी में कहीं कसर है तो वो निकल जाए और चासनी अच्छी तरह से अबजर हो जाए तो ढखकन लगाए वे पांच मिन्ट हो गए है और अब इसमें रोस्ट के वे अबजर हो गई है और अब बूंदी को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे तो बूंदी अभी थोड़ी से गरम है और गरम गरम बूंदी से सारे बूंदी के लड़ू बना देंगे अब इसमें थोड़े से खरबुजे और थोड़े से पिस्तायड करेंगे ताकि बूंदी के लड्डू काने में बहुती स्वादिश लगे और लड्डू की साइज आप अपने साब से छोटी या बढ़ी कर सकते हैं तो इस तरह से सारे राउंड शेफ में लड्डू बनाने हैं थैंक्स फॉर वाचिंग मैं वीडियो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब लाइक और शेर जरूर कीजिए इप यह और नी कॉमेंट्स प्लीज राइट डाउन इन कॉमेंट्स बाक्स